चिक्स जो है कितना पानी इंटेक करता है दिन में? तो दोस्त, ये डिपेंड करता है कि कितना फ़ीड इंटेक कर रहा है। और दोस्त, इस टॉपिक के बारे में मैं बात करने वाला हूँ क्योंकि बहुत सारे फार्मर्स ऐसा बोल, ऐसा भी बोलता है कि मेरा बर्ड्स फ़ीड इंटेक कर रहा है, लेकिन उसका एफसीआर जो है ठीक तरह से नहीं दे रहे। और आपको पता है कि ये जो बिज़नेस है, ये टोटली एफसीआर के ऊपर डिपेंड है। तो आपको किस तरह से जो मैनेजमेंट करना चाहिए, वो आपको किस तरह से चाहिए, तो इस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। और आपको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को आप एंड तक देखें, जाके आपको पूरा पता चले। तो दोस्त चलिए मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ। तो दोस्त ये तय होता है कि कितना वाटर इंटेक करेगा चिक्स के ऊपर, आपके फार्म के ऊपर, कि आपका फार्म में चिक्स का क्वांटिटी कितना है और वो जो फ़ीड इंटेक कर रहा है वो कितना क्वांटिटी फ़ीड इंटेक कर रहा है। तो इसके ऊपर डिपेंड रहता है ये कि आपका चिक्स कितना पानी पिएगा। तो दोस्त पानी कम पीने के वजह से चिक्स थोड़ा सा सूखा सूखा हो जाता है और उसका जो एवरेज एफसीआर देता है, एफसीआर भी बढ़िया नहीं देता है। तो आपको पता है कि ये जो poultry बिजनेस है, इस बिजनेस में एफसीआर कितना मायने रखता है। मतलब कोई भी आप जो वेट है, बॉडी वेट कितना भी ज़्यादा दे दीजिए, अगर एफसीआर आपका ठीक नहीं रहेगा तो आपको पेमेंट उतना उतना प्रॉफिट नहीं होने वाला है। तो मैं इसी टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूँ कि आपको किस हिसाब से पानी उसको पिलाना चाहिए कि उसको जितना कंजम्पशन लगेगा उतना ही हिसाब से आपको देना चाहिए। और आप उसको देखिए कि वो थोड़ा सा पानी कम इंटेक कर रहा है या तो फिर ज़्यादा इंटेक कर रहा है। तो ज़्यादा इंटेक करने से कोई प्रॉब्लम नहीं होता। तो अगर आपका चिक्स पानी जो है वो थोड़ा सा कम पी रहा है तो इसके लिए बहुत ही प्रॉब्लम हो सकता है। तो वीडियो को आप एंड तक देखिए। तो दोस्त ये तय होता है कि आपका चिक्स कितना फ़ीड इंटेक कर रहा है। मतलब एक किलो अगर फ़ीड इंटेक कोई चिक्स कर रहा है तो उसका हिसाब से उसको जो पानी पीना है इंटू थ्री, मतलब एक किलो अगर कोई चिक्स फ़ीड इंटेक करेगा तो उसको तीन लीटर पानी डेफिनेटली पीना है। तो आप इसको पहले नाप लीजिए आपका फार्म में, मतलब आज सुबह में आप फीड दीजिए कि कितना किलो आपने फीड दिया और कल सुबह में आपने फिर देखा कि फीडर में एक दाना भी फीड नहीं है और कितना किलो फीड वो इंटेक किया। तो जितना किलो वो फीड इंटेक किया उसका हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकते हो। मतलब मान लीजिए कि आपका 100 किलो का फीड इंटेक किया है चिक्स ने और जो पानी है, पानी आपका 200 लीटर पिया है, लेकिन ये सही नहीं है। चिक्स फीड इंटेक करेगा जो इंटू थ्री, मतलब एक किलो फीड इंटेक करेगा तो आपका चिक्स तीन लीटर पानी पिएगा। तो उस हिसाब से अगर 100 किलो का फीड इंटेक किया तो आपका चिक्स को डेफिनेटली 300 लीटर तक पानी पीना चाहिए। थोड़ा सा कम, 10-20 लीटर कम भी हो सकता है, ये मौसम के ऊपर डिपेंड रहता है। जैसे आपको पता है कि समर सीजन में पानी थोड़ा सा ज़्यादा पीता है और विंटर सीजन में पानी थोड़ा सा कम पीता है, लेकिन इतना भी कम नहीं कि 100 किलो फीड इंटेक करने के बाद वो 100 लीटर पानी पिया।
तो ये बहुत ही प्रॉब्लम होता है और उसका जो डाइजेशन सिस्टम है ख़राब हो जाता है और वो फ़ीड ड्रॉपिंग स्टार्ट कर देता है। तो ये एक बार आप ध्यान रखिए। और पानी पीने के लिए आपको क्या करना चाहिए ये भी मैं बता देता हूँ इस वीडियो। आप जो वाटर सैनिटाइजर इस्तेमाल कर रहे हैं, आप देख रहे हैं कि जो मतलब जो बैच के जो पहले से जो वाटर सैनिटाइजर आप इस्तेमाल कर रहे हो उसको थोड़ा चेंज करके देखिए। मान लीजिए कोई वाटर सैनिटाइजर आप इस्तेमाल कर रहे हो लेकिन उसमें ठीक तरह से चिक्स जो पानी है, पानी इंटेक नहीं कर रहे, तो उसको चेंज करके देखिए। दूसरा कोई जो वाटर सैनिटाइजर आपके पास रहेगा तो उसको इस्तेमाल कीजिए, देखिए कि किसमें पानी जो है ज़्यादा इंटेक कर रहा है, तो इस हिसाब से आपको करना है। तो दोस्त मैं इसके साथ समाप्त करता हूँ ये वाला वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जाके हर poultry फार्मर भाई को मेरा सूचना मिल सके, उसका लाभ हो सके। धन्यवाद।